Hello friends, welcome back to our channel latest learn pharmacy. So friends, हम अगेन स्टार्ट कर रहे हैं अपनी medicinal chemistry second B pharmacy fifth semester and so sorry for too late lecture due to some unconditional situations मैं आपको लेक्चर नहीं प्रोवाइड करा पा रहा था, बट हम अब जल्द से जल्द आपको लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे जहां तक पॉसिबल हो पाएगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर में Diuretics के बारे में। Diuretics क्या होते हैं, उसमें हमारा carbonic anhydrase inhibitor है, उसमें जो भी हमारी ड्रग्स हैं उनका क्लासिफिकेशन, उनका mechanism of action, उनके यूजेस एंड जो भी हमारी ड्रग की सिंथेसिस होगा उस सभी को आज इसमें हम कवर करेंगे। सो फर्स्टली हम देख लेते हैं कि हमारा Diuretics जो है वो होता क्या है। Diuretics के बारे में अगर हम बात करें, अगर ये इस वर्ड को आप समझे, di and uretics, uretics means urine, यहां पर क्या होगा, यूरिनेशन हो गया ये आपका, एंड डाई, डाई मीन्स दो गुना, मतलब कि आप वैसे समझने की ट्राई कीजिए, इसको केवल समझिए, मीन्स डाई यूरिनेशन, आपके यूरिनेशन क्या हो, हो जा रहा है यहाँ पर, दुगुना हो जा रहा है, मीन्स बढ़ जा रहा है। तो Diuretic क्या होता है हमारा, वो सब्सटेंस होता है जो क्या करता है, प्रमोट करता है डायूरेसिस को, मीन्स यूरिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, ज्यादा से ज्यादा यूरिन को क्या है प्रोड्यूस कराता है और हमारी बॉडी से क्या है एक्सक्रीट आउट कराता है। और इसको हम कुछ कभी-कभी वाटर पिल्स के नाम से भी जानते हैं। अब Diuretics क्या होता है, इसका वर्क क्या हुआ, मीन्स जैसे ये हमारी बॉडी में हम हमको इसको क्यों लेना पड़ता है, इसको अगर हम समझें तो इसके लिए हमको पढ़ना पड़ेगा थोड़ा किडनी के बारे में, क्योंकि किडनी हमारी क्या होती है, ये क्या है एक्ट करते हैं डायरेक्टली ऑन किडनी पे। और ये क्या करते हैं, जो हमारे ये Diuretic ड्रग होते हैं इनका मेन वर्क होता है आपकी बॉडी में जो, जो भी है वाटर है उसमें क्या है सोडियम हुआ, क्लोराइड हुआ, बाइकार्बोनेट हुआ, इसको आपके शरीर से बाहर निकलना, निकाल देना, मीन्स यूरिन के थ्रू आपके शरीर से इसको एक्सक्रीट आउट करा देना। सो फर्स्टली हम देखते हैं किडनी पर ये वर्क कैसे करते हैं। जैसे क्या है, किडनी का आपके वर्क क्या होगा, remove waste and extra water, means आपकी किडनी का वर्क क्या है, रिमूव करना वेस्ट और एक्स्ट्रा वाटर को ब्लड एज यूरिन, ब्लड से। अब यहां पर देखिए जरा, आपकी जो बॉडी से अनफिल्टर्ड ब्लड किडनी में आया एंड वो क्या हुआ, यहां पर फिल्टर हुआ। अब फिल्टर कहां पे हुआ, नेफ्रॉन में। आपके नेफ्रॉन में जो होता है आपके पार्ट्स होते हैं, ये जो है आपका किडनी का एक पार्ट है, फंक्शनल यूनिट है नेफ्रॉन। तो वहां से क्या होता है, आपका ब्लड, बॉडी का जो ब्लड होता है वो आके वहां पर फिल्टर होता है और फ्रेश ब्लड फिल्टर्ड आउट हो जाता है एंड उसमें जो भी आपका वेस्ट वाटर है एंड एक्स्ट्रा जो भी एन ए प्लस के प्लस या कैल्शियम जो भी आयंस हैं उनको क्या करता है, ये एक्सक्रीट आउट कराता है। तो यहाँ पर सब और क्या हो रहा है, किडनी का हो रहा है। तो ये जो Diuretic एजेंट होते हैं हमारे, ये वर्क करते हैं किडनी पे, और किडनी के कहां पर वर्क करते हैं, किडनी के फंक्शनल यूनिट पर वर्क करते हैं, जो कि क्या है हमारा नेफ्रॉन। अब नेफ्रॉन के बारे में अगर बात करें तो इस स्ट्रक्चर को अगर हम बड़ा करते हैं तो ये स्ट्रक्चर हमको ऐसे प्रोवाइड होता है, जो कि क्या है, ये, ये आपका क्या है, एक नेफ्रॉन है। नेफ्रॉन में क्या होता है, आपके दो पार्ट होते हैं। फर्स्ट क्या है आपका Glomerulus and Bowman's capsule and next क्या है, ट्यूबुलर पार्ट। यहाँ पर जैसे आप देखेंगे तो ये जो आपका है ये क्या है, ग्लोमेरुलस मीन्स ये आपका बोमेन्स कैप्सूल हो गया एंड ये जो आपका है ये आपका ट्यूबुलर पार्ट हो गया, मीन्स इसमें ट्यूब्यूल्स होते हैं। ट्यूब्यूल्स में कौन कौन से है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है, लूप ऑफ हेनले है एंड डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है एंड कलेक्टिंग डक्ट है। तो ये जो आपके हैं ये ट्यूबुलर पार्ट हो जाते हैं। तो ये मेनली जो हमारे Diuretic एजेंट हैं वो वर्क करते हैं जाके कहाँ पे, नेफ्रॉन पे वर्क करते हैं। अब नेफ्रॉन पे कहाँ कहाँ वर्क करते हैं, कैसे वर्क करते हैं, इसके लिए हम जब एजेंट्स के पढ़ेंगे उसके mechanism of action के साथ, तो इनका हर एक साइट पर क्या क्या एक्शन होता है उसको हम देख लेंगे। जैसे यहाँ पर आप देखें साइट फर्स्ट क्या होगी, जैसे जो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है वहां पर आपका वर्क करता है carbonic anhydrase inhibitor and next क्या है, लूप ऑफ हेनले, वहां पर वर्क करता है आपका loop diuretic. Distal convoluted tubule वहां पर आपका वर्क करता है थायाजाइड एंड कलेक्टिंग डक्ट यहाँ पर आपका करता है वर्क पोटेशियम स्पेयरिंग Diuretic. तो ये आपके क्या हो गए एज जो आपकी ड्रग्स हैं उनका साइट ऑफ एक्शन, जैसे कहाँ कहाँ आपकी जो ड्रग्स हैं वो वर्क करेंगी। तो यहाँ पर जैसे इसका क्लासिफिकेशन अगर आप देखें, क्लासिफिकेशन में आपका carbonic anhydrase inhibitor है, थायाजाइड हो गया, लूप Diuretic हो गया and potassium sparing diuretic and osmotic. Osmotic diuretic क्या होता है, इसमें एक मैनिटॉल होता है, ओनली एक ड्रग है। ऑस्मोटिक मीन्स ऑस्मोसिस से कुछ रिलेट करता है। सो साइट ऑफ एक्शन के अकॉर्डिंग भी ही इसका क्लासिफिकेशन किया गया है, मीन्स जिस अकॉर्डिंग इसका साइट ऑफ एक्शन है उसी अकॉर्डिंग इसका क्लासिफिकेशन है। अब फर्स्टली हम देखते हैं कि हमारा जो फर्स्ट क्या है क्लासिफिकेशन, carbonic anhydrase inhibitor. इसमें जो हमारी ड्रग्स हैं, तीन ड्रग्स हैं आपकी, इसके में आपको एसिटाजोलामाइड का सिंथेसिस भी पढ़ना है। तो आज के इस लेक्चर में हम इन तीनों ड्रग एंड एसिटाजोलामाइड का सिंथेसिस एंड इसका mechanism of action, इसके यूजेस सब कुछ कवर करने वाले हैं। सो फर्स्टली क्या है हमारा जो carbonic anhydrase inhibitor है, carbonic anhydrase inhibitor are derive from sulfonamide antibacterial. ये क्या है, एक सल्फोनामाइड एंटीबैक्टीरियल से ये क्या है, डेराइव्ड ड्रग है आपकी। This is a type of diuretic that inhibit carbonic anhydrase enzyme at the site of PCT. Means इसका क्या है, इसका मेन वर्क कहां पर होता है, आपके प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल पे, जो यहाँ पर आपकी एक सेल होती है। अब इसका mechanism of action समझे तो यहाँ पर आप जैसे देखेंगे, हम बात करें पीसीटी के बारे में, जैसे ये आपका हो गया नेफ्रॉन, नेफ्रॉन में जो ये साइट आपकी हो गई ये आपकी पीसीटी है। अब पीसीटी के जो इतने पार्ट है, मान लीजिए पीसीटी की एक सेल है, इस सेल को अगर हम बड़ा करें तो ये आपका mechanism of action हम समझा रहे हैं। तो ये जो हमारी ये हो गई पीसीटी, इसको हम स्ट्रक्चर को बड़ा करके देखते हैं तो यहाँ पर ये आपका हो गया ल्यूमेन एंड ये आपका हो गया आपका ईसीएफ, मीन्स इंटरस्टिशियम हो गया आपका। अब यहाँ पर मान लीजिए यूरिनेशन, यूरिनेशन हुआ, मीन्स यहाँ पर जैसे आपका हो गया ये ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट आया एंड वहां से फिल्टर्ड होकर इसमें से जा रहा है, तो उसमें क्या क्या है आपका, यहाँ पे आपका Na plus and bicarbonate उसके थ्रू आया। अब Na plus and bicarbonate यहाँ पर आपका एक होता है sodium and proton anti transport system, यहाँ पर जो वर्क करता है, जिससे क्या होता है जो आपका सोडियम आया है बाय the urination, जो यूरिन वहां पर फिल्टर्ड हुई है ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट से, जो फिल्ट्रेट आया है उसमें आपका सोडियम अवेलेबल है, वो क्या होता है, ये जो एंटी ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वहां पर Na plus आपका रीअब्जॉर्ब हो जाता है एंड वहां पर H plus आपका अगेन इसमें आ जाता है जो आपका ल्यूमेन है। जब आपका Na plus यहाँ पर इंटर करेगा तो ये क्या करेगा, ये H plus यहाँ पर जैसे पॉजिटिव आयंस की इंक्रीज होंगे तो ये क्या करेगा, ये इधर आ जाएगा आपका H plus. H plus क्या करेगा, HCO3 and H plus ये कंबाइन होके फॉर्म करेंगे H2CO3, जो कि क्या है आपका बाइकार्बोनिक एसिड हो गया। अब बाइकार्बोनिक एसिड क्या होता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम्स के प्रेजेंस में ये टूट जाता है H2O and CO2 में, means water and carbon dioxide. ये वर्क आपका कहाँ हो रहा है, ल्यूमेन में हो रहा है। अब ये जो आपका वाटर एंड कार्बोनिक, कार्बन डाइऑक्साइड टूटा है, ये इंटर कर जाता है आपका जो है आपकी प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड जो ट्यूबुलर सेल है इसमें इंटर किया। इसमें इंटर करने के बाद जब ये H two one plus C O two जो है यहाँ पर अगेन आपका कार्बोनिक एनहाइड्रेज जो एंजाइम है वर्क करता है एंड ये अगेन क्या हो जाता है आपका बाइकार्बोनेट बन जाता है एच टू सी ओ थ्री। ये H two C O three again टूटता है किसमें, बाइकार्बोनेट एंड एच प्लस में। अब यहां पर आप देखेंगे कि ये जो है साइकिल फॉर्म कर रहा है, मीन्स एच प्लस जो यहाँ पर आया आपका, मीन्स जैसे आपको हमने, आपको हमने डायरेक्टली बता दिया कि यहाँ से एच प्लस आ गया, तो लेकिन यहाँ से तो एच प्लस यहाँ आया, लेकिन यहाँ पर कहाँ से आया, तो आप अगर इसको देखें तो ये, ये एच प्लस कहाँ से आ रहा है, इस बाइकार्बोनिक एसिड से, जो कि यहाँ पर फॉर्म हुआ और फर्दर ये प्रोसेस के थ्रू यहाँ पर इंटर किया और यहाँ पर टूटकर उसने एच प्लस दिया, तो ये एच प्लस अगेन बाहर जाएगा किसके थ्रू, जो हमारा sodium and proton anti transport system उसके थ्रू, एंड सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन ये कराएगा। लेकिन यहाँ पर जो कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर ड्रग है हमारी, उनका वर्क क्या होता है, वो, वो जैसे आपकी एसिटाजोलामाइड ड्रग है वो वर्क करेगी तो वो इनको क्या करेगी, इनहिबिट कर देगी जो हमारे कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम है। अब इन कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम को अगर हम इनहिबिट करा देते हैं तो यहाँ पर आप देखिए जैसे ये यहाँ पर इनहिबिट होगा तो ये आपका एकदम बाइकार्बोनेट आयन फॉर्म हुआ। ये मान लीजिए N A plus and H C O three तो आ गया, लेकिन बाइकार्बोनेट आयन नहीं फॉर्म होगा, हो पाएगा। एंड बाइकार्बोनेट आयन क्यों नहीं फॉर्म हो पाएगा, क्योंकि ये जब, जब तक आपका H two O and C O two नहीं बनेगा तब तक वो यहाँ पर इंटर नहीं करेगा। और जब इंटर नहीं करेगा तो यहाँ पर बाइकार्बोनेट नहीं बनेगा, जिससे एच प्लस और एन ए प्लस एक दूसरे से क्या होंगे, एक्सचेंज नहीं हो पाएंगे, जिससे कि यहाँ पर बा-, आपका ये बाइकार्बोनिक एसिड भी नहीं बनेगा और ये H C O three and N A plus as it is urine के थ्रू बाहर निकल जाएंगे।
मैं आशा करता हूँ आपको मैकेनिज्म बहुत अच्छे समझ में आएगा, आप थोड़ा ध्यान देंगे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। मैं थोड़ा इसीलिए डीप डीप बताने को कोशिश कर रहा हूँ जिससे आपको आसानी से समझ में आ सके कि ये वर्क कैसे करता है। अब यहाँ पर जो भी कुछ प्रोसेस हो रही थी, आपका जो सोडियम एंड बाइकार्बोनेट था उसका रीअब्जॉर्प्शन यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, जिससे कि क्या हो रहा है, ये यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाएंगे और यूरिनेशन को क्या है, यूरिनेशन आपकी बढ़ जाएगी। अब इनका क्या होगा, ये वर्क हो गया आपका कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर का। ये जो है इनका इन्फ्लुएंस, जैसे ये ट्यूबुलर एब्जॉर्प्शन Na plus के रीएब्जॉर्प्शन के रोक रहे हैं एंड HCO3 absorption, इन दोनों का क्या है, ये इसको रोक रहे हैं। Also at distal tubule here Na plus exchange K plus और H plus ions such as HCO3 is formed as an accompanying anion. यहाँ पर क्या होता है, इनका क्या है, ये कुछ इन्फ्लुएंस करता है, जैसे कार्बोनिक एनहाइड्रेज मेनली इनका वर्क तो होता है यहीं पे जो आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है, लेकिन इनका कुछ एक्शन होता है जो आपका डिस्टल ट्यूब्यूल है, वहां पर जो प्रोसेस होती है, जो एक्सचेंज होता है Na plus K plus का, वहां पर भी इनका कुछ वर्क होता है। एंड मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आप समझ ही चुके हैं। इनका मेन वर्क क्या होता है, इन्होंने कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम को इनहिबिट किया, और कैसे इनहिबिट किया आपने इसमें देख लिया है। यहाँ पर जो भी प्रोसेस हो रही थी उसको ये कैसे रोक रहे हैं आपने उसको ऑलरेडी देख लिया। यही आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अगर आप इतना ही बना वहां पर बना भी देते हैं या कुछ इसके बारे में लिख देते हैं, ऐसे आप इसको स्ट्रक्चर में बनाते हुए केवल ये रिएक्शन दिखा देते हैं, आपको फुल मार्क मिलेंगे बिल्कुल। अब यहाँ पर जैसे मैंने एक नॉर्मल रिएक्शन दे दिया कि जो आपका CO2 and H2O carbonic anhydrase enzyme था, ये क्या है, H plus and HCO3 में ये बाइकार्बोनेट आयन आपका ये फॉर्म कराते हैं। अब यहाँ पर ये क्या इनका वर्क होता है, मीन्स आपके जो भी H plus ion जो वहां पर जो बन रहा था इसको ये नहीं बनने दे रहे हैं, मेन वर्क इनका ये हो गया। अब जो कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर है इसमें जो भी आपका है स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप, ये आपका जनरल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया एंड ये मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सभी ड्रग्स पर वर्क करेगा। स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, ये ड्राइव होता है आपके सल्फोनामाइड एंटीबैक्टीरियल से। तो इसमें क्या होता है, मेन क्या है, सल्फोमोइल जो नाइट्रोजन है आपका SO2 and NH2, ये जो आपका पोर्शन है ये क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है, मीन्स मेन इंपॉर्टेंट पोर्शन है ये, इसेंशियल फॉर डायूरेटिक एक्टिविटी, जो आपका इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ यूरिन होता है इसके लिए बहुत इसेंशियल होता है। इट मस्ट बी अनसब्स्टिट्यूटेड। अब यहाँ पर क्या है, जो ये ग्रुप है इसमें हम क्या चेंज करें या क्या ना चेंज करें जिससे कि स्ट्रक्चर पे इफेक्ट आ रहा है, मीन्स स्ट्रक्चर की एक्टिविटी से क्या रिलेशनशिप है, आपको ये समझने के लिए स्ट्रक्चर में जो भी कुछ आप चेंज करेंगे उसका क्या इफेक्ट होगा ये जानना बहुत जरूरी है।
तो यहाँ पर आप देखें तो जो आपका सल्फोनामाइल ग्रुप है, जो भी सल्फोनामाइल नाइट्रोजन है, ये आपका एसेंशियल है एक्टिविटी के लिए। अब यहाँ पर कोई भी आप सब्सटीट्यूशन कराएंगे, it must be unsubstituted, means यहाँ पर आप सब्सटीट्यूशन कराएंगे तो आप क्या होगी, प्रॉब्लम हो सकती है। Means any substitution at S O N H two eliminate diuretic activity. जो आपका है S O two N H two, यहाँ पर अगर आप कोई सब्सटीट्यूशन कराते हैं तो क्या होता है, Diuretic एक्टिविटी आपकी इफेक्ट होगी। मीन्स वहां पर Diuretic एक्टिविटी एलिमिनेट हो सकती है, मीन्स आपकी फुली खत्म हो सकती है। Methylation of acetazolamide leads to methazolamide having same activity. अब नेक्स्ट क्या हो गया आपका, मिथाइलेशन आप अगर करा दीजिए तो आपका क्या होगा, जो एसिटाजोलामाइड ड्रग है वहां पर क्या होगा, एक नई ड्रग आपकी बन जाएगी Methazolamide, जो कि सेम एक्टिविटी देती है एज एसिटाजोलामाइड। आप अभी स्ट्रक्चर में देखेंगे तो मैं वहां पर आपको बता दूंगा कि जो एसिटाजोलामाइड है उससे Methazolamide कैसे बना है। Removing of acyl group from the nitrogen atom activity is decreased. Means जो एसाइल ग्रुप है नाइट्रोजन से, वहां पर अगर आप एसाइल ग्रुप में कुछ करते हैं तो क्या करेगा, एक्टिविटी डिक्रीज होगी, जो कि आपका क्या है, जो नाइट्रोजन एटम है वहां के एसाइल ग्रुप में अगर आप कुछ भी करते हैं तो आपकी एक्टिविटी पर इफेक्ट आ रहा है, मीन्स एक्टिविटी आपकी डिक्रीज हो रही है। Heterocyclic sulfonamides exhibit highest lipid and water partition coefficient, lowest pK values, the greatest carbonic anhydrase inhibitor, the diuretic activity. Means heterocyclic sulfonamide जो होते हैं आपके, इसके कुछ ड्रग्स अलग क्लासिफाइड हैं, उसको मैंने इसमें नहीं इंक्लूड किया क्योंकि आपके ये सब्जेक्ट में नहीं दिया गया। जो हेट्रोसाइक्लिक है, शायद एक ड्रग दी गई है। तो क्या मीन्स आप इतना जान लीजिए कि इनका मेन वर्क क्या होता है। ये क्या करते हैं, highest lipid water partition solubility होती है, पार्टीशन कोएफिशिएंट इनका ज्यादा होता है एंड लोएस्ट पीके वैल्यू होती है, जिससे इनकी कार्बोनिक एनहाइड्रेज की इनहिबिटरी जो एक्टिविटी होती है, Diuretic एक्टिविटी, वो ज्यादा होती है। बस इतना आप समझ लीजिए यहाँ पे। नेक्स्ट क्या है, अब ड्रग के बारे में अगर हम बात करते हैं, जो हमारी ड्रग है स्टडी ऑफ इंडिविजुअल ड्रग, जो हमारी एक एक ड्रग के बारे में बात करें। फर्स्ट ड्रग है हमारी एसिटाजोलामाइड। एसिटाजोलामाइड क्या है, हमारा एक सिंपल हेट्रोसाइक्लिक सल्फोनामाइड ग्रुप है and it is a prototype, ये एक प्रोटोटाइप ड्रग है। एंड इसका mechanism of action अगर हम देखें तो ये क्या करता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम को इनहिबिट करता है एंड प्रिवेंट क्या करता है, जो H plus ion आपका वहां पे फॉर्म हो रहा था उसको ये रोक देता है। जब ये रोक देगा तो ये बाइकार्बोनिक मिस बाइकार्बोनेट जो हमारा आयन है उसे रिएक्शन रिएक्ट नहीं कर पाएगा। As a result exchange of Na plus ion with H plus ion does not take place. उस वहां पर ये प्रोसेस हो नहीं पाएगा। जो आपका Na plus and H plus वो एंटी ट्रांसपोर्ट सिस्टम वर्क कर रहा था वो वर्क नहीं करेगा, जिससे क्या होगा, जो आपका bicarbonate Na plus and K plus है वो वाटर के थ्रू बाहर निकल जाएगा। यूज कहाँ होता है, in treatment of glaucoma, Alkalizing urine and epilepsy, acute mountain sickness and symptomatic relief as well as prophylaxis. जो आपकी माउंटेन सिकनेस हो गया है, symptomatic relief as well as prophylaxis. It is self limiting in nature, so not use as diuretic anymore. Means ये क्या है, सेल्फ लिमिटिंग है। मीन्स आपको इसको बार बार यूज करते हैं तो इसका इफेक्ट आपके ऊपर क्या है, सेल्फ लिमिटिंग आ जाएगा। अब ये mechanism of action जैसे मैंने आपको बताया, जो एंटी ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वर्क कैसे करता है। यहाँ पर आपका जो जब तक ये H प्लस आयन ही मीन्स ये carbonic anhydrase एंजाइम को जब इनहिबिट कर लेंगे तो आपका H प्लस आयन बनेगा नहीं, जिससे Na प्लस आपका इंटर नहीं करेगा। जब तक यहाँ पर प्रोटॉन जैसे मान लीजिए इंटर, जब ये H प्लस यहाँ पर जाएगा तभी ये Na प्लस यहाँ पर आ पाएगा, लेकिन जब ये H प्लस आयन ही नहीं बन पाएगा आपका तो कुछ नहीं हो पाएगा। सो ये आपकी प्रोसेस नहीं हो पाएगी। मेन वर्क होता है एसिटाजोलामाइड का ये। सो इनका वर्क आपको समझ में आ चुका है। ये आप carbonic anhydrase एंजाइम को इनहिबिट कर रहे हैं जिससे ये प्रोसेस नहीं हो पा रही है, और क्या करेगा आपका जो S bicarbonate Na plus and K plus है वो आपका बाहर निकल जाएगा। नेक्स्ट हमारी ड्रग है synthesis of acetazolamide. मीन्स ये ड्रग नहीं आपकी क्या है, जो एसिटाजोलामाइड है उसका सिंथेसिस भी आपको पढ़ना है, तो ये आपकी सिंथेसिस हो गई एसिटाजोलामाइड की सिंथेसिस। अब ये क्या होता है, यहाँ पर आपके क्या है, hydrazine hydrate and ammonium thiocyanate एक दूसरे से कंबाइन होते हैं, ये फॉर्म करेंगे आपका वन टू बीस thiocarbon carbamoyl hydrazine. And further इनका क्या होता है, साइक्लाइजेशन होता है in the presence of phosgene. Phosgene के प्रेजेंस में इनका साइक्लाइजेशन होता है, जिससे क्या है साइक्लिक फॉर्म में आएंगे और ये बना देंगे five amino two mercapto one three four thiadiazole. Further इनका क्या होगा, acylation in the presence of C H three C O C L. जब इनका एसाइलेशन होगा तब ये एक एमाइड फॉर्म करेंगे। ये आपका क्या होगा, एक एमाइड स्ट्रक्चर है, एमाइड बना। इनका क्या होगा, फर्दर सी एल टू के प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन हो रहा है यहाँ पे। जब ऑक्सीडेशन होगा तो जो आपका जैसे यहाँ पर क्या है एस एच है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका S O two C L, means यह ऑक्सीडेशन हो रहा है। जो आपका ये ग्रुप है यहाँ पर क्या है, हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया ऑक्सीजन से, और क्या है जो आपका सी एल टू है वो आकर जुड़ जुड़ जाएगा जाएगा यहाँ पे। फर्दर इनका हो जाएगा एमाइडेशन, जो आपका बना है two sulfamoyl two sulfonyl chloride derivative, इनका क्या होगा एमाइडेशन, ये फॉर्म करेंगे एसिटाजोलामाइड, जो आपकी क्या है प्रोडक्ट है। नेक्स्ट ड्रग है आपकी Methazolamide. Methazolamide की अगर हम बात करें तो ये आपका होगा Methazolamide का structure. एंड हमने आपको बताया था, बताया था जो एसिटाजोलामाइड ड्रग है और ये जो Methazolamide ड्रग है इसमें क्या होगा, केवल एक सब्सटीट्यूशन हो रहा है। मीन्स यहाँ पर जो आपका एक हाइड्रोजन था वो सब्सटीट्यूट हो जाएगा किससे, हाइड्रोजन से। तो यहाँ पर आपका मिथाइल ग्रुप आकर लग जाएगा और हाइड्रोजन निकल जाएगा, जिससे आपका एसिटाजोलामाइड से बन जाएगा Methazolamide. मीन्स सेम structure है, बस थोड़ा यहाँ पर आपका चेंज है। अब इनका क्या हुआ, सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट है, आपको पता चल गया। इनका mechanism of action same as है, मीन्स ये भी carbonic anhydrase एंजाइम को रोकेंगे, मीन्स उसका इनहिबिट कर देंगे। एंड क्या है, सिलियरी प्रोसेस होती है, जैसे inhibit the carbonic anhydrase enzyme in the ciliary process of eye, reduce aqueous humour secretion by delaying formation of bicarbonate. ये क्या करते हैं, जो आपका Na plus का जो ट्रांसपोर्ट है उसको क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। यूज होता है इनका open angle glaucoma, I diuretic, also having anti neoplastic activity. Anti neoplastic means anti cancer activity, means anti cancer activity भी ये शो करते हैं। Also use in acute angle closure glaucoma, means इनका सबका मीन्स आप अगर इसको रखें केवल ग्लाउकोमा को ही रखेंगे, ये आप तो टाइप्स के मीन्स थोड़ा डीप चला जाता है ये पॉइंट, लेकिन आप ग्लाउकोमा को रखें तो आपके ये सेम क्या है, यूज सभी के सेम हो जाते हैं, तो आप उसको भी लिख सकते हैं अपने इजी वे के लिए। नेक्स्ट ड्रग है हमारी Dichlorphenamide. जो Dichlorphenamide है ये क्या है, एक यम डाइसल्फोमोइल बेंजीन कंपाउंड है। इट इज जो मैंने आपको बताया था कि जैसे कुछ होते हैं जो कंटेन करते हैं क्या, हेट्रोसाइक्लिक करते हैं, शायद ये उसकी कैटेगरी की नहीं है, लेकिन वो भी इसी से मिस मेलजोल होते हैं। It is a disulfamoyl benzene compound, ये एक डाइसल्फोमोइल बेंजीन कंपाउंड है। S A R involving meta disulfona sulfamoyl benzene, means क्या है, ये इन्वॉल्व करते हैं मेटा डाइसल्फोमोइल बेंजीन। इनका थोड़ा एस ए आर आपका डिफरेंट हो जाता है। पेरेंट क्या है ये, इट इज अ इनएक्टिव, जो आपकी ये डाइसल्फोमोइल बेंजीन है ये is inactive but substituted so diuretic activity, mean जो सब्सटीट्यूटेड होते हैं इनके, इसके जो पेरेंट हो गई आपकी ये हो गई, लेकिन इनका अगर सब्सटीट्यूशन करा देते हैं तब जो ड्रग बनेगी वो हमारी Diuretic एक्टिविटी को शो करेगी। Maximum activity when position four is substituted with, mean जो आपकी ये पोजीशन फोर जो ये है इसको अगर आप सब्सटीट्यूट कराते हैं chlorine, bromine, C F three and N O two से, तो ये क्या होगा, इनकी एक्टिविटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। Unsubstituted SO2 NH2 group at position three is essential for activity, means जो आपका ये सल्फोमोइल नाइट्रोजन है ये एसेंशियल है एक्टिविटी के लिए। Mechanism of action, the mechanism of action behind this not completely उनको पता नहीं है, बस इनका क्या है, it cause less excretion of bicarbonate, some more chlorine with sodium. So similar action to acetazolamide, means आपका जो भी ड्रग है इनका सेम एक्शन होता है सभी इनसे, सभी का इनसे आप मेल करा दीजिए, आपका सेम mechanism of action एक का याद कर लीजिए, सभी का हो जाएगा। यूज होता है ट्रीट ऑफ ग्लाउकोमा, अब उसमें ओपन एंगल सेकेंडरी सभी आ जाते हैं। Use as diuretic, also effective in case of therapy resistance epilepsy. So आपका ये जो carbonic anhydrase inhibitor आज खत्म होता है, थोड़ा हेल्थ ठीक नहीं है, इसलिए लेक्चर बहुत अच्छा नहीं बन पाया होगा, सो सॉरी फॉर दैट। लेकिन मैंने ट्राई किया कि बहुत अच्छे से अच्छा बनाऊं। एंड नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप पर आप ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है या कहीं भी कुछ आपको गलत लग रहा है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। So thank you.